दोस्तों विंटर का सीजन आ गया है और आप तो जानते ही है विंटर में सबसे ज़्यादा ठंड हमारे हाथों को लगती है इसलिए गैजेट्स की लिस्ट में नमबर वन पर है हैंड वार्मर्स दोस्तों यह छोटु सा हैंड वार्मर्स बड़ा ही कमाल की gadget है इससे हाथ को गर्म करने के साथ साथ emergency time में आप mobile को भी charge कर पाएंगे इसमें temperature adjustable बतन में द्याग जाए जिससे आप gadget की heat को control कर पाएंगे और अपने हाथों में heat जितनी जरूरत हो उसके अनुसार set कर पाएंगे इसे आप कहीं पर भी idly pocket में carry कर सकते हैं और ठंड लगने पर अपने हाथों को सेख सकते हैं नमबर टू पर है hot electric comb दोस्तों सर्दियों के मौसम में हमारा बाल अकर साजाता है जिसे simple comb से set करना काफी मुस्किल होता है इसलिए simple comb के वज़ाए आपको इस hot electric comb को यूज करने की जरूरत है इस hot electric comb में पतेक टीद के पास heat element लगा है जो आपके टेड़े मेड़े और अकड़े हुए बाल को सीधा करता है और उसे set रखने में मदद करता है नमबर 3 पर है facial cleaning brush दोस्तों जब हम लोग घर से बाहर निकलते हैं तो बाहरी pollution और धूल कन के कारण हमारे face पर काल थोड़ा मुश्किल होता है इसलिए इस electric facial cleaning brush का इस्तमाल करें और अपने skin पर जम्य गंदगी को अच्छी तरह सफाई करें इसके साथ साथ आप किसी भी क्रीम के साथ आप अपने skin का मसाज कर पाएंगे जो आपकी skin पर जुर्री होने से रोकेगा नमबर फोर पर है female urination device यह device सिर्फ महलाओं के लिए है जो emergency time पर urine discharge करने में मदद करता है अब आप लोग सोच रहे होंगे यह कैसा weird sa device है भला इसका इस्तमाल महलाएं क्यों करेंगे वा तो ऐसे भी urine discharge कर सकती है लेकिन दोस्तों एक बाद जहां से सोचें जब किसी महला को body pen हो यह उसकी शरीर की weight ज्यादा हो जिससे बैठने में प्रिशानी होती हो यह किसी emergency situation में महलाएं इसका इस्तमाल कर सकती है नमबर फाइब पर है electric pen दोस्तों इसे simple pen समझने की गलती ना करें यह एक powerful जटका देने वाली electric pen है जिसकी मदद से चोरों और लुटेरों से पॉकिट में टांग सकते हैं और जरूरत पढ़ने पर अपनी self defense में इस powerful electric pen की मदद से दुसरों को high voltage का जटका दे सकते हैं तो दोस्तों इन पाचों गैजिट्स में कौन सा गैजिट्स सबसे ज़्यादा उप्योगी है कमेंट में बताएं